Welcome to exam tak. आज है 11 मई और 11 मई 2021 से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा एंड साथ में जो है एक क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर से देखिएगा। इस क्विज एंड पीडीएफ Telegram पर मिल जाएगी, तो मेक श्योर ज्वाइन जरूर से कर लेना। अब स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंड राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस का मतलब क्या है, नेशनल टेक्नोलॉजी डे, ये मनाया जाता है। अगर बात की जाए 11 मई को मनाते हैं नेशनल टेक्नोलॉजी डे, इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट डे बता देता हूँ। जैसे 1 मई को कौन सा था, विश्व श्रमिक दिवस था। 3 मई को क्या था, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस। 7 मई को कौन सा था, तो बीआरओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का स्थापना दिवस। और 8 मई को कौन सा डे था, रेड क्रॉस डे। ये सभी जो डे है ना, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। डेली अगर आप Current Affairs का वीडियो देखेंगे तो आपको जो है श्योर है आप सभी डे वगैरह ये सब कुछ आपको स्टैटिक जीके याद हो जाएगा। तो 11 मई इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब 11 मई को ही क्यों मनाता है, 11 मई बहुत ही ज्यादा खास है, ठीक है ना, आपको याद रखना है। 11 मई का अगर बात की जाए 1974 में भी जो है अगर बात की जाए यहाँ पर हुआ था एटम बम, मतलब इंडिया ने जो है पोखरण में जो है भारत ने पहला परमाणु परीक्षण किया था। और अंठानवे में भी जो है अगर बात की जाए 11 और 13 मई को जो है परमाणु परीक्षण किया था। तो इसीलिए इंपॉर्टेंट याद रखना, 11 मई की डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर बात की जाए इनकी तो भारत ने जो है सभी परमाणु परीक्षण कहाँ किए थे, तो पोखरण राजस्थान में किए। इस स्थल का नाम याद रखना। पहला 74 में किया था इंदिरा जी के टाइम पे, और दूसरी बार किया था अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे 1998 में, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें सेकंड क्वेश्चन की, हाल में डब्ल्यू एच ओ ने किस देश की वैक्सीन सिनोफार्म को मंजूरी दे दी है? तो डब्ल्यू एच ओ लगातार यही काम करता है, किसी वैक्सीन को मंजूरी देनी है या नहीं देनी है। तो अभी इसने जो है चाइना की एक वैक्सीन है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, इसको अभी मंजूरी दे दी है और इस वैक्सीन का नाम है सिनोफार्म। इंपॉर्टेंट याद रखना, ये आने वाले टाइम में वैक्सीन पूछी जाएगी एग्जाम में कि सिनोफार्म वैक्सीन किस देश की है, या फिर अगर बात करें स्पुतनिक वी किस देश की है, तो स्पुतनिक वी किसकी है, ये रशिया की है। जॉनसन एंड जॉनसन किसकी है, तो अमेरिका की है। ये सभी वैक्सीन आपको याद रखनी। इंडिया में दो वैक्सीन है खुद की, एक तो कोविशील्ड है जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया बना रहा है, कहां पर बना रहा है, पुणे महाराष्ट्र में बना रहा है। और पुणे किस नदी के किनारे, मुठा नदी के किनारे पुणे है। सभी नदियों के किनारे जो शहर वगैरह हैं उनकी क्विज कल मैंने आपको Telegram पर दी थी, आप लोग जरूर से क्विज डेली अटेम्प्ट कीजिए। एंड क्विज के साथ साथ जो EXAM TAK की जीके की ई बुक है, जहां पर आपको 90 से भी ज्यादा जो है पेज की पूरी कंप्लीट पीडीएफ मिलेगी स्टैटिक जीके की, जिसमें 50 से ज्यादा टॉपिक्स है एंड सभी की क्विज Telegram पर चलती है। लेकिन क्विज से पहले अगर आप लोग वो जीके ई बुक का वो टॉपिक पढ़ते हैं तो आपको काफी बेनिफिट मिलेगा क्विज में भी, एंड ओवरऑल आपका जो है स्टैटिक जीके इंप्रूव होगा। डेफिनेटली पच्चीस रुपए की ई बुक है, आप लोग जरूर से जाकर खरीद लेना। मैक्सिमम Discount का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो आप लोग खरीदे एंड अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो ये आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट याद रखना। सिनोफार्म की अगर बात किया तो ये चाइना की वैक्सीन है। इंडिया में मैंने आपको बता दिया कोविशील्ड है एंड दूसरी है कोवैक्सीन, ठीक है ना। ये दोनों वैक्सीन आपको इंपॉर्टेंट याद रखने हैं। अब डब्ल्यू एच ओ की बात की जाए तो डब्ल्यू एच ओ की अगर बात की सात अप्रैल 1948 को स्थापना हुई थी, इसीलिए सात अप्रैल को वर्ल्ड स्वास्थ्य दिवस मतलब विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाते हैं। एंड डब्ल्यू एच ओ के हेड कौन है? टेड्रोस अधानोम जो है ये प्रेजेंट टाइम में डब्ल्यू एच ओ के हेड है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में जो है डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है। डब्ल्यू एच ओ कोविड के बाद बहुत चर्चा में रहा था, इस पर जो है अगर बात किया अमेरिका ने पहले छोड़ दिया था, अभी वापस से रीज्वाइन भी किया है। नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा देश जो है सबसे तेजी से सत्रह करोड़ लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाने वाला पहला देश बन गया है? तो अभी जो है ना भारत बन गया ये पहला देश, इंपॉर्टेंट याद रखना। हालांकि सभी देशों में वैक्सीनेशन का काम चल रहा है, लेकिन आपको पता होगा भारत एक बड़ी आबादी का देश है, तो जाहिर सी बात है क्योंकि जो अधिकतर देश है वहां तो सत्रह करोड़ आबादी होगी भी नहीं, तो वो कहाँ से वैक्सीन लगाएंगे। लेकिन भारत में जो है अभी अगर बात करें एक सौ चौदह दिनों के अंदर अंदर जो है मतलब सोलह जनवरी को स्टार्ट हुई थी, तो ये डेट भी याद रखना है कि भारत में वैक्सीनेशन का काम जो है कोविड नाइन्टीन टीकाकरण का काम कब से शुरू हुआ? सोलह जनवरी से हुआ था। एक सौ चौदह दिनों के अंदर अंदर जो है सत्रह करोड़ लोगों को जो है भारत ने वैक्सीन उपलब्ध करवा दी है, मतलब टीका लगा दिया है। अगर बात करें अमेरिका ने, अमेरिका ने भी लगभग एक सौ सोलह दिनों के आसपास में सत्रह करोड़ लोगों को टीका लगा दिया। चाइना ने भी टीका लगा दिया इतना, क्योंकि ये जो है ना ये देशों में ही आबादी है, बाकी देशों में तो इतनी आबादी भी नहीं है, कहाँ से टीके लगेंगे। तो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। और भारत में अभी कौन सी तीन वैक्सीन एक्टिव है? दो तो इंडिया की है कोविशील्ड, कोवैक्सीन, और तीसरी कौन सी है? रशिया की है स्पुतनिक फाइव। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। नेक्स्ट है चौथा क्वेश्चन, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने Doge one mission to the moon की घोषणा की है? और ये मिशन आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। डोज वन, ये डोज वन क्या है? डॉग क्वीन तो आपने जरूर से सुना होगा। डॉग क्वीन जो है ना ये एक तरह से अगर बात की जाए डॉग कॉइन, ये एक है क्रिप्टो करेंसी जिसको एलोन मस्क की घोषणा के बाद ये जो है आठ सौ परसेंट की हाइक कर ली थी इसने, बहुत ही ज्यादा जो है ऊंचे चढ़ गई थी। तो अभी जो है स्पेस एक्स ने क्या कहा है कि हम लोग एक ऐसा अगर बात के अंतरिक्ष मिशन लॉन्च करेंगे जो कि पूरा का पूरा ये जो डोज क्वीन है क्रिप्टो करेंसी है इसका फंडेड होगा, यानी कि इसमें जो है पूरी की पूरी जो है क्रिप्टो करेंसी से ही ये मिशन का पूरा खर्चा चलेगा एंड ये जाएगा। इंपॉर्टेंट याद रखना अंतरिक्ष में Doge mission to the moon space X का कार्यक्रम है। जो अगर बिटकॉइन की बात की जाए ना तो बिटकॉइन तो सब जानते होंगे, उसी तरह से ये भी है डोज कॉइन, बहुत सारी होती है ऐसी जो कि क्रिप्टो करेंसीज होती है।
नेक्स्ट अगर बात करें संस्थापक कौन है, एलोन मस्क है, स्पेस एक्स के संस्थापक। ये अमेरिका की निजी अगर बात की जाए स्पेस एजेंसी है, 2002 में इसकी स्थापना की थी। एलोन मस्क की सीईओ है अभी और कैलिफोर्निया यूएसए में हेडक्वार्टर है, इंपॉर्टेंट याद रखना। अगर बात की कैलिफोर्निया यूएस की तो कैलिफोर्निया में और किसका हेडक्वार्टर है, गूगल का हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया में, फेसबुक का भी हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया में। नेक्स्ट अगर बात करें पांचवें क्वेश्चन की, हाल ही में नाइट फ्रैंक द्वारा ग्लोबल प्राइम रेजिडेंशियल इंडेक्स में नई दिल्ली का स्थान कौन सा रहा? अब ये नाइट फ्रैंक पहले मैं आपको बता दूं, ये एक तरह से ऑर्गेनाइजेशन है, कहां पर है, यूके का ऑर्गेनाइजेशन है, लंदन का। एंड इसने अभी जारी किया है ग्लोबल प्राइम रेजिडेंशियल इंडेक्स। इसमें क्या होगा, जो भी शहर है, जैसे अगर बात करें न्यू दिल्ली हो गया तो न्यू दिल्ली में लोकल जो करेंसी अपने रुपया है उस हिसाब से यहाँ पर जो है घरों का किराया कितना हाइक कर रहा है या कितना नीचे जा रहा है, इसीलिए ये है ग्लोबल प्राइम रेजिडेंशियल इंडेक्स। और इसमें जो है नई दिल्ली का स्थान रहा है 32, इंपॉर्टेंट याद रखना है। 32वां स्थान इंडिया का रहा है, मैं नई दिल्ली का रहा है। और 36वां स्थान किसका रहा है, तो मुंबई का रहा है 36वां स्थान, 4 पॉइंट नीचे। और फिर 4 पॉइंट और नीचे अगर बात करें तो 40वें स्थान पर आए बेंगलुरु, इंपॉर्टेंट याद रखना। तो दिल्ली, मुंबई और बेंगलोर तीनों शहर जो है टॉप, मतलब अगर बात करें 32, 36 और 40 के स्थान पर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर बात की जाए तो टॉप तीन में कौन रहे, तो टॉप तीन में तीनों ही चाइनीज सिटीज रहे हैं, शेंजेन, शंघाई और गुआंगझो। ये इतना इंपॉर्टेंट रखने की याद नहीं है, बस ये याद रखना तीनों चाइना की सिटी है, तो आप ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं अगर क्वेश्चन बनता है तो भी। बाकी इंपॉर्टेंट इंडेक्स बहुत है इसके अलावा भी जिन पे वीडियो आ जाएगी। लंदन जो है इसका हेडक्वार्टर है, किसका हेडक्वार्टर है, नाइट फ्रैंक का, जो कि मैंने आपको बता दिया यूके की एजेंसी है। एंड अठारह सौ छियानवे में इसकी स्थापना हुई थी। अठारह सौ छियानवे में और क्या हुआ था, ओलंपिक खेलों की स्थापना हुई थी, मतलब ओलंपिक खेल जो स्टार्ट हुए थे एथेंस से। नेक्स्ट अगर बात करें छठा क्वेश्चन की, हाल ही में स्पेनिश ग्रां प्री 2021 किसने जीती है, इंपॉर्टेंट याद रखना है। ये जो होती है ना फार्मूला वन रेसेस, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। एंड ये जीती है इस बार भी लुइस हैमिल्टन। इसमें आपको तीन ही नाम याद रखना है, लुइस हैमिल्टन, वॉल्टेरी बोटास और मैक्स वेरस्टेपन। एंड इसमें भी लुइस हैमिल्टन जो है लगभग लगभग हर एक बार टॉप कर जाते हैं। ये अभी स्पेनिश ग्रां प्री रिसेंटली हुई है जिसको लुइस हैमिल्टन ने जीत लिया है, इंपॉर्टेंट याद रखना है। ये किस देश के हैं, यूके के हैं, ब्रिटेन के हैं एंड मर्सिडीज गाड़ी चलाते हैं, तो मर्सिडीज याद रखना है एंड यूके याद रखना है। अब मैं आपको कुछ और रेसेस बता दूं क्योंकि काफी सारी रेसेस साल भर में होती रहती है। और अगर बात की जाए ये हाल में स्पेनिश हुई है जिसमें आप लोग देख सकते हैं, अगर बात की जाए तो लुइस हैमिल्टन टॉप पे रहे हैं मर्सिडीज के, उसके अलावा मैक्स वेरस्टेपन रहे एंड फिर रहे वॉल्टेरी बोटास जो कि फिनलैंड के हैं। आगे अगर बात की जो पिछली हो चुकी है, बाकी आगे तो काफी सारी होने वाली है। अभी हाल में पुर्तगाल की हुई थी जिसमें भी लुइस हैमिल्टन जीते थे। उससे पहले अगर बात करें एमिलिया रोमानिया हुई थी जिसमें मैक्स वेरस्टेपन जीते थे। एंड अगर बात की जाए यहाँ पर उससे पहले इस साल की शुरुआत में हुई थी Bahrain Grand Prix and Bahrain में भी लुइस हैमिल्टन ही जीते थे। तो लगातार अभी चार हो चुके हैं और चार में से तीन तो लुइस हैमिल्टन ही जीत चुके हैं। आगे काफी सारी होने वाली है, जैसे जैसे होगी मैं आपको बताता जाऊंगा। ये पूरी की पूरी यहाँ से क्वेश्चन बनता है किसी में भी, तो आपको इंपॉर्टेंट नाम इन्हीं का याद रखना, लुइस हैमिल्टन का और इन दोनों का। नेक्स्ट है सातवां क्वेश्चन, द्वितीय विश्व युद्ध विजय दिवस की वर्षगांठ में किस देश ने विजय दिवस के रूप में मनाया? जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उसमें क्या हुआ था ना, मैं आपको बता दूं, ये मनाया जाता है 9 मई को। पहले तो ये याद रख लो, 9 मई को मनाया गया। एंड कौन मनाता है? तो रशिया मनाता है। रशिया ने ये क्यों मनाता है? क्योंकि जर्मनी जो था ना, जर्मनी ने सरेंडर कर दिया था रशिया के सामने, हार गया था मतलब, ठीक है ना। ये सेकंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था और 9 मई 1945 को जो है जर्मनी की सेनाओं ने जो है आत्मसमर्पण कर लिया था। उसके बाद रशिया में जो अगर बात की जाए तो जो मॉस्को है यहाँ की कैपिटल, वहां पर एक बड़ी सैन्य परेड हुई थी और अभी उसके बाद हर साल से सैन्य परेड होती है, इसीलिए ये मनाते हैं 9 मई को विजय दिवस रशिया मनाता है स्पेशली। तो आपको याद रखना रूस के बारे में, ठीक है ना। 1991 से ये हर साल परेड वगैरह का आयोजन किया जा रहा है, क्योंकि 1991 के बाद सोवियत संघ टूट गया था और रूस एक अलग देश बन गया था। नेक्स्ट अगर बात करें रशिया के बारे में तो व्लादिमीर पुतिन यहाँ के राष्ट्रपति है, मॉस्को है कैपिटल। एंड अगर बात करें एक करोड़ इकहत्तर लाख किलोमीटर क्षेत्रफल है यहाँ का एरिया है। रूसी रूबल करेंसी है। यूरोप एंड एशिया दोनों ही महाद्वीपों में फैला हुआ है, दो महाद्वीपों में फैला हुआ है, यूरोप और एशिया, रशिया फैला हुआ है, इंपॉर्टेंट याद रखना। नेक्स्ट है आठवां एंड आज का लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में आईयूसीएन की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा कथन सत्य है? अभी आईयूसीएन ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसके अनुसार अगर बात किया जो सशस्त्र संघर्ष होते हैं, जैसे अगर बात किए अगर जो युद्ध होते हैं या जो भी एक्सरसाइजेज होती है उनमें जो है विश्व में प्रमुख जैव विविधता वाले क्षेत्रों में ज्यादा होते हैं। जैसे जैव विविधता वाले क्षेत्र कौन से? हिमालयन है। तो हिमालय में क्या है, अगर बात करें इंडिया चाइना का बॉर्डर लगता है तो कहीं ना कहीं डिस्प्यूटेड होते हैं, वॉर एक्सरसाइज भी होती है लगातार, हम लोग देखते हैं उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश में होती है, जम्मू कश्मीर में होती है। तो ये कहीं ना कहीं हम तो ऐसे बोलते हैं कि अच्छी बात है चाइना के खिलाफ हो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी तो सोचना चाहिए कि जैव विविधता के खिलाफ ही हो रहा है। हिमालय जैसा क्षेत्र जहाँ पर पॉल्यूशन हो रहा है, काफी कुछ होता है यार, ठीक है ना। तो मतलब ये इसकी रिपोर्ट के अनुसार यही है कि जो सशस्त्र संघर्ष है ना, ये विश्व के प्रमुख जैव विविधता वाले क्षेत्रों में होते हैं। अब सहारा डिजर्ट में कौन करता है? कोई नहीं करता है। थार रेगिस्तान में बहुत कम होता है, इतना नहीं होता, मतलब ठीक है हो जाता है, वो पाकिस्तान के कारण होता है, बाकी यहाँ पर नहीं होता है। जो जैव विविधता वाले क्षेत्र होते हैं वो इतने इंपॉर्टेंट होते हैं, वो हर देश चाहता है। नेक्स्ट है सैन्य अभ्यास और नागरिक अशांति के कारण लुप्त होने वाली प्रजातियों के लिए खतरा पैदा करते हैं। जी बिल्कुल, जो सैन्य एक्सरसाइज होती है इनमें जो लुप्त होने वाली प्रजाति होती है इन पे और ज्यादा खतरा बढ़ता है, ठीक है ना। एंड कृषि भूमि जिस देश के पास में कम है या वहां की उत्पादकता कम है तो उस देश पर युद्ध का खतरा भी रहता है। वो देश जो है डिपेंडेंट तो रहता ही है हमेशा दूसरे देशों पर अनाज के लिए, एंड डेवलप बहुत कम हो जाता है। तो उपरोक्त सभी बिल्कुल करेक्ट है, ये अभी इसकी रिपोर्ट आई है तो थोड़े से याद रखना, बाकी इसमें कुछ फैक्ट वगैरह तो था नहीं जो मैं आपको बता पाऊं, बस ये नॉर्मल सी बातें हैं जो सबको याद ही होती हैं। अब आईयूसीएन के बारे में आपको बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना। आईयूसीएन क्या है? International Union for Conservative for of Nature, ठीक है ना। इसकी फुल फॉर्म याद रखना, इंग्लिश में ही रख लो ताकि आसानी से याद रह जाएगी। International Union for Conservation of Nature, ये जो है नेचर के लिए ही काम करता है, ये लगातार डेटा को इकट्ठा करता है, एनालिसिस रिसर्च वगैरह करता है। इसका हेडक्वार्टर याद रखना ग्लैंड स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर मिलेगा, स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। एंड 1948 में स्थापना हुई थी। इसका मोटो क्या है, उद्देश्य क्या है? तो United for life and livelihood, यानी कि जिंदगी और जीने के लिए इकट्ठा हो जाओ, ये इसका मोटो है। इंपॉर्टेंट याद रखना आईयूसीएन का। अब एक कल के सवाल का आंसर, तो लॉरेंस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड जो 2021 है उसमें sports man of the year जीता है राफेल नडाल ने, स्पेन के हैं, एंड नाओमी ओसाका जापान के, इन्होंने जीता है वुमेन्स का खिताब। अब है आज का क्वेश्चन, तो हाल ही में असम के नए सीएम कौन बन चुके हैं? इंपॉर्टेंट याद रखना है, असम के नए सीएम कौन बने, उनका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए। असम के बारे में पूरी डिटेल छाप लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए, EXAM TAK की वेबसाइट को विजिट जरूर से कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।